तो दोस्तों कस्टमर ने ये फोटो दिया है, आप देख सकते हैं एक तो तिरछे एंगल से फोटो के ऊपर से फोटो क्लिक किया है, ऊपर से ब्लैक एंड व्हाइट है, और एक दूसरा फोटो है ये भी तिरछे एंगल से क्लिक किया है, एकदम लो क्वालिटी दोनों फोटो है। आप देख सकते हैं आमने सामने। ये दोनों को कंबाइन करना है, एक ही फोटो में करना है। इसके लिए पर्सपेक्टिव टूल लेके इसको सीधा कर लेंगे, आप देख सकते हैं बिफोर आफ्टर, और इसको भी पर्सपेक्टिव टूल से क्रॉप करके सीधा कर लेंगे। आप देख सकते हैं इस तरह कैसे दोनों को कट कर लिया है। और अभी इसको बनाने के लिए हम बारह अठारह का साइज लेंगे, इसके ऊपर इन दोनों फोटो को ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे, अपनी जो जितनी साइज चाहिए थी उतना साइज पे एडजस्ट कर लेंगे। थोड़ा सा वो लंबा हो गया था उसको सीधा कर लिया है। इसके बैकग्राउंड की फिलहाल कोई ज़रूरत नहीं है, तो इसके बैकग्राउंड को पेन टूल की मदद से क्रॉप कर रहे हैं। जब भी आप क्रॉप करेंगे पेन टूल का इस्तेमाल ज़रूर करें, एकदम अच्छे से कटिंग कर सकते हैं। अभी फ़िलहाल एक्स्ट्रा एरिया जो है नीचे का पार्ट वो तो हम बाद में चेंज करेंगे, सिर्फ अपर आइडिया लगाने के लिए वहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर लिया है। इस फोटो को भी ड्रैग एंड ड्रॉप करके इसका भी बैकग्राउंड हम निकालेंगे। फिलहाल अभी बैकग्राउंड की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जब हम करेक्शन करते हैं तो हमें पर्टिकुलर फेस के ऊपर ही काम करना पड़ता है, ज़्यादा एरिया पे वो कंफ्यूज नहीं हो जाते हैं। तो सिलेक्शन हुआ है दो टू परसेंट उसको फेदर दिया है, पर आप देख सकते हैं एक ब्लैक एंड व्हाइट है और एक में पूरा थोड़ा कलर है। जो ब्लैक एंड व्हाइट फोटो है इसको प्रॉपर ब्लैक एंड व्हाइट कर दिया, और आधे का पार्ट उस पर रिफ्लेक्शन आया था तो वो लाइट हो गया था, तो उसको डार्क करना पड़ेगा। तो पर्टिकुलर एरिया सिलेक्ट करके टेन परसेंट फेदर देके उसको कंट्रोल एल करके थोड़ा सा डार्क कर दिया है, और बीच में जो लाइन आ रही थी सेपरेशन की उसको हटा दिया है स्पॉट हीलिंग टूल की मदद से। और अभी यहाँ पे जो भी फेस के ऊपर छोटे-छोटे दाग धब्बे उसको क्लीन करके लेना है, क्योंकि जब हम रेनिमी ऐप से इस फोटो को इनहांस करेंगे तो उस डॉट को वो तिल वगैरह ना समझे, जो जितना हो सके अच्छे से क्लियर करके लेना है, और उसके बाद हम बाद में उसको ये कर सकते हैं, रेनिमी ऐप से इनहांस करेंगे तो उसका जो आउटपुट है बहुत अच्छा आ जाएगा। इसके बाद इस फोटो के जो कलर है थोड़ा नीला कलर अब बालों में वगैरह था तो थोड़ा सा कंट्रोल एल करके कलर करेक्शन करने की कोशिश करेंगे, अदरवाइज इसी फोटो को हम प्रॉपरली ब्लैक एंड व्हाइट करेंगे और ब्राइटनेस कॉन्ट्रास्ट वो सही से समझे, इसलिए हम क्या करेंगे इसी को प्रॉपर ब्लैक एंड व्हाइट ही कर लेंगे, ताकि अभी आप देख सकते हैं एक फोटो डल है, एक फोटो ब्राइट है थोड़ा सा। अभी सेम दोनों को अभी एक एक ही टाइप के सेम कॉन्ट्रास्ट करने की कोशिश करेंगे ताकि जिसके ऊपर जो कलर भी अप्लाई करेंगे तो दोनों सेम दिखने लगे। जो मिसिंग जो शर्ट का पार्ट है उसको डायरेक्ट ब्रश टूल से ड्रॉ कर लिया है और ये तो शर्ट वगैरह जो साड़ी वगैरह हम बाद में चेंज कर सकते हैं। हमें ज़्यादा वर्क है वो फेस के ऊपर करना है। अभी इसको सेव करके मैंने रेनी मैप से इन्हांस करके यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर लिया है। आप देख सकते हैं फेस के ऊपर जो डिटेल है वो एकदम शार्प और क्लियर दिखने लगी है। हालाँकि बाल वगैरह है वो प्रॉपर काले नहीं है तो मैं कंट्रोल अपने सिलेक्टिव कलर में जाके ब्लैक कलर सिलेक्ट करके उसको थोड़ा सा ब्लैक कर दिया है और चेहरे के ऊपर जितने भी दाग धब्बे हैं उसके ऊपर निकाल दिया है। पैलेट डॉट एफ एम की मदद से इस फोटो को कलर करेंगे। इस वेबसाइट के बारे में मैंने पहले ही बता दिया था। वो वेबसाइट से कलर होने के बाद यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर दिया है और उसका ब्लेंडिंग मोड कलर कर दिया है, क्योंकि जब कलर होता है तो वो थोड़ा सा लो क्वालिटी हो जाता है, तो हमें सिर्फ कलर इस्तेमाल करने है ऊपर वाले फोटो के। अभी स्किन को अलग लेयर पे लिया है और साड़ी को अलग लेयर पे लिया है ताकि उसका भी कलर वगैरह हम एडजस्ट कर सकें। इसका थोड़ा सा हल्का सा कलर करेक्शन करने के बाद आप देख सकते हैं कि फेस के ऊपर थोड़े से डेप्थ मिल गई है, पर बालों के ऊपर अलग-अलग कलर है। इसके लिए न्यू ब्लेंडिंग मोड कलर लेके उसके ऊपर व्हाइट कलर मार दिया ताकि बालों के अंदर जो भी कलर है वो निकल जाए। और सेम तरीके से चेहरे के ऊपर भी एक कलर के अलग-अलग वेरिएशन हो गए थे, उसको एक, एक ही कलर पिक करके वहाँ पे स्किन के ऊपर या फेस के ऊपर मार दिया है ताकि वो प्लेन दिखे। थोड़ा सा नॉइज रह गया था बालों में तो ब्लैक कलर पिक करके उसके ऊपर मार दिया है ताकि वहाँ का उसके ऊपर ही बाद में हमें कलर अप्लाई करने ही है, अपने हेयर का क्रिएट करने ही है, तो काला कर दिया है और थोड़ा बहुत कलर का ब्राइटनेस का कॉन्ट्रास्ट का एडजस्टमेंट कर लिया है। इसके बाद अभी स्मज टूल लिया है और इसके स्किन के ऊपर जो भी नॉइज दाग धब्बे हैं इसको क्लीन कर करेंगे ताकि एक प्लेन सरफेस आपको और क्लीन सरफेस हमें देखने को मिले। स्मजिंग का प्रोसीजर बहुत लंबा होता है, बहुत टाइम जाता है, इसके लिए मैंने थोड़ा सा वीडियो ऑलरेडी स्पीड में लगा दिया है और साथ ही साथ में वो, वो स्मजिंग का प्रोसीजर दिखा रहा हूँ, क्योंकि ये बोरिंग पार्ट भी है और टाइम लेने वाला है, बहुत टाइम लगता है, तो टाइम वेस्ट ना हो जाए और आपको समझ में भी आ जाए, इसलिए मैं थोड़ा सा स्पीड लगा दिया है। ये इसमें किसी किसी को दिक्कत आती है कि ये कैसे किया कैसे किया, मेरे से नहीं होता है, तो आप मेरे प्रीवियसली वीडियो देख सकते हैं जिसमें डिटेल में आपको स्मजिंग के बारे में समझाया है, तो आप मेरे प्रीवियस के वीडियो आप चेक कर लीजिए, आप अच्छे से समझ पाएंगे। यह सिर्फ मैं मेरा फ्लो दिखा रहा हूँ कि किस तरीके से मैंने इस फोटो को कंप्लीट किया है।
आप ही उसी फ्लो में आप जाके आप अपने फ़ोटो को कंप्लीट कर सकते हैं। इसमें सिर्फ एसेंस लेना है कि किस तरीके से या किस फ्लो में जाके इस फ़ोटो को किया है, आप भी उसी तरीके से अपने फ़ोटो को कर सकते हैं। जो भी कर रहा हूँ ये कुछ फाइनल नहीं है, ये तो रफ है, इसके ऊपर बाद में हम डिटेल वगैरह ड्रॉ करेंगे। अभी जो काम चल रहा है स्मजिंग के नाम पे, जो गंदगी है, दाग धब्बे है, उसको ही क्लीन करने का काम चल रहा है स्मजिंग टूल के माध्यम से। जैसे फोटोग्राफर रिटचिंग वगैरह अपने फोटो में करते हैं, उसी तरीके से हम फोटो को स्मज टूल की मदद से साफ कर रहे हैं और हल्का सा उसमें आर्टिस्टिक दिखाने के लिए उसमें पैच वगैरह क्रिएट करते, हाईलाइट क्रिएट करते, तो उसका ग्लॉसीनेस और थोड़ा आर्टिस्टिक लुक अच्छा आ जाता है। तो दोस्तों हमने यहाँ तक काम किया है और आगे का जो भी काम किया है मैं आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा, क्योंकि बाकी का काम करने में बहुत टाइम जा, जा रहा था, तो मैंने पॉज करके किया है और जो भी किया है वो आपको एक्सप्लेन करूंगा, साथ ही साथ वही क्यों किया है वो भी एक्सप्लेन करूंगा। तो आप देखिए कि यहाँ तक हम आए थे, जितना स्मज किया था, ट्राई किया था कि दोनों फोटो का कलर जो है सि, सिमिलर हो। और इसके बाद हमने क्या किया है, इसी को तो वो शर्ट की डिटेल वगैरह यहाँ पे नहीं थी, तो डायरेक्ट ब्रश से डार्क कलर ब्लैक कलर लेके रफ ड्राइंग कर लिया है। और यहाँ पे भी नीचे का जो पार्ट है वो फायर फ्लाई की मदद से थोड़ा एक्सपांड करने की कोशिश की है। मतलब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये यहाँ पे डिटेल नहीं है तो वहाँ पे डिटेल डाल दी है। और इतना करने के बाद आप देख सकते हैं कि जो साड़ी है वो इतना अच्छी नहीं दिख रही और जो ड्राइंग है वो भी अच्छी नहीं थी, रफ ड्राइंग थी हालांकि, पर वो अच्छे नहीं लग रही थी। और इसके ऊपर हमें एक्स्ट्रा मेहनत करनी पड़ेगी कि सभी चीज़ें ड्रॉ करने के लिए और रियलिस्टिक दिखाने के लिए, और मेरी ड्राइंग इतनी अच्छी नहीं तो क्यों इतनी मेहनत करूँ। तो मैंने तो मैंने क्या किया कि गूगल से साड़ी डाउनलोड कर ली, शर्ट डाउनलोड कर लिया और उसके ऊपर एडजस्ट करने की कोशिश की है। नीचे वाले लेयर को मैं हाइड कर देता हूँ ताकि आपको एजेस दिखे। तो इतना किया है। इसके बाद मैंने इसको जेपीजी में सेव कर लिया और उसको रेनिमी ऐप से इन्हांस कर लिया है। इन्हांस करने से क्या हुआ, जो भी मिसिंग डिटेल थी यहाँ की यहाँ की वो ऑटोमेटिक जनरेट होके आई, क्योंकि ओरिजिनल फोटो में ज़्यादा डिटेल नहीं थी। तो क्रिएट करने से अच्छा है कि एक बार रेनिमी से आप देख सकते हैं कैसे इन्हांस हुआ है। अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हेयर नहीं है, थोड़ा सा फिनिशिंग कर लिया है। आप देख सकते हैं इसको थोड़ा सा फिनिशिंग कर लिया है। और फिनिशिंग करने के बाद इसको चाहिए एक डिसेंट सा बैकग्राउंड, और वो बैकग्राउंड कैसा होना चाहिए, कलरफुल होना चाहिए, क्योंकि फेस भी थोड़ा कलरफुल है, साड़ी कलरफुल है, तो उसी के हिसाब से मैच करने वाला मैंने एक बैकग्राउंड डाल दिया है। रेडीमेड मेरे पास था, थोड़ा क्रिएट किया है वो पैचेस वगैरह। और क्रिएट करने के बाद जो एक्स्ट्रा हेयर थे, ये तो हेयर क्रिएट किए थे, वो रफ हेयर क्रिएशन था। उसके बाद जो एक्स्ट्रा हेयर निकलते हैं और इसके ऊपर जो डिटेल हेयर होते हैं वो फिर से एक बार ड्रॉ कर लिया है और इसको फाइनल कर दिया है। इसको सभी लेयर को एक मर्ज कर दिया है, थोड़ा सा कॉन्ट्रास्ट दिया है क्योंकि डार्क पार्ट और थोड़ा सा डार्क दिखे और उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा ग्लो दिया है, बस इतना किया है। इतना करके अभी मैं जे कस्टमर को भेज दूंगा, उस कस्टमर की राय लूंगा, जो भी करेक्शन बोलते हैं वो करके मैं रिसेंड कर दूंगा। मैं आपको बिफोर आफ्टर दिखाता हूँ। ये है ओरिजिनल फोटो। फोटो की कंडीशन आप देख सकते हैं दोनों फोटो की कैसी है और हमने बनाया है साइड बाय साइड आपको दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं कि किस फोटो को कैसे किया है और यहाँ पे ये ब्लैक एंड व्हाइट है, ये डल है और दोनों को कंबाइन कर कंबाइन करके इस तरीके से फोटो को कंप्लीट किया है। ये वीडियो आपको कैसे लगी, क्या सीखने को मिला, आ, तो जो भी है आपकी राय कमेंट कीजिए, दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए और मिलते हैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।